नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज इस सीरीज में हम चर्चा करने जा रहे हैं 78, 79, 80th अमेंडमेंट की। constitutional amendment सीरीज में अभी तक हम 77 अमेंडमेंट्स कर चुके हैं। आज हम आगे की तीन अमेंडमेंट्स करेंगे। तीनों अमेंडमेंट्स आपस में इंटरलिंक्ड नहीं है, लेकिन क्या इनका ऑब्जेक्टिव है ये जानने की कोशिश करेंगे। मेरे जितने भी वीडियोस आते हैं इन सबके पीडीएफ में टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle follow कर सकते हैं। बात करते हैं 78th अमेंडमेंट 1995 की। आपको याद होगा 77th अमेंडमेंट में हमने 16(4A जो है ऐड किया था। 78th अमेंडमेंट जो है वो एक दूसरे पर्पस के लिए किया गया था। यहाँ पे जो सिनेरियो था वो आर्टिकल 31 बी को लेके था। स्टेट्स ने कुछ ऐसे लॉज को इंप्लीमेंट करने की कोशिश की थी जिसमें चांसेस थे कि लिटिगेशन हो सकती है। उन लॉज को फंडामेंटल राइट्स से वायलेशन में माना जा रहा था, तो इसके लिए एक पर्सपेक्टिव था कि उस पर फंडामेंटल राइट्स को लेकर ज़रूर कहीं ना कहीं लिटिगेशन होगी, इसलिए उन लॉज को आपको नाइन्थ शेड्यूल में डालना काफ़ी नेसेसरी था, क्योंकि लॉज जो थे वो लैंड से इंक्लूडेड थे, लॉज जो थे वेरियस स्टेट्स के एग्रीकल्चर लॉज थे। अब इससे बचे रहने के लिए नाइन्थ शेड्यूल में उसको इंसर्ट करना नेसेसरी था। लेकिन आपको याद होगा 1980 का वामन राव जजमेंट जो है वो ये कहता है कि अब या फिर जो भी आपके शेड्यूल 9 के केसेस हैं उसे सुप्रीम कोर्ट जो है वो रिव्यू कर सकती है। तो इस रिवल प्रोसेस से भी बचना था, क्योंकि कहीं ना कहीं ये कह दिया गया था कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसके पास पावर है, वो इन लॉस को चैलेंज किए जा सकते हैं, इन लॉस को रिव्यू कर सकती है। तो state government of Bihar, Karnataka, Kerala, Orissa, Rajasthan के जो भी लॉस थे, इसलिए उनको डालने के बाद उनको बचाए रखना भी नेसेसरी था। तो इस ऑटोमेटिकली इम्यूनिटी से बचे रहने के लिए ऑटोमेटिक इम्यूनिटी जो है वो उनको मिली रहे, या फिर जो इम्यूनिटी है उनको मिली है शेड्यूल 9 में वो रहे। इसी के साथ साथ इन एक्ट्स में ये भी लिख के डाला गया कि एक्ट्स जो हैं वो चैलेंज नहीं किए जाएंगे। यानी 31 बी में कुछ अमेंडमेंट्स किए गए और ये कहा गया कि जो भी यहाँ पे लॉज डाले जाएंगे उसको कंप्लीट इम्यूनिटी है लीगल चैलेंज से, और इसी के थ्रू ये जो इम्यूनिटी है वो प्रोवाइड की गई फर्दर आपके केसेस को या फर्दर आपके लॉस को। अच्छा, इसी को फर्दर चैलेंज किया गया I R Coelho में, जो 2007 की एक जजमेंट है जिसमें ये कहा गया कि शेड्यूल 9 में जो भी लॉ है उस पर कोई इम्यूनिटी नहीं बनेगी, उसको सुप्रीम कोर्ट कभी भी, कोई भी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट कभी भी उसका जुडिशियल रिव्यू कर सकता है और वहाँ पे एस्केपिस्ट टेंडेंसीज जो हैं वो नहीं लागू होंगी, यानी किसी भी तरह का ब्लैंकेट बैन नहीं चलेगा। ये तो हो गया एक अमेंडमेंट। चलते हैं 79 अमेंडमेंट की तरफ। इसका पर्सपेक्टिव अगेन रिजर्वेशन को आपको याद होगा। देखिए जो भी आ, किसी भी डिकेड का नाइन्थ ईयर होगा ना, अगर आप बात करें 2009 की, आप बात करें 2019 की, आप बात करें 1999 की, 2000 की, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो रिजर्वेशन के बेनिफिट्स है वो खत्म हो रहे हैं, क्योंकि 10-10 साल करके उसको बढ़ाया जा रहा था। तो यहाँ पे भी एग्जैक्टली जो रिजर्वेशन के बेनिफिट्स थे खत्म हो रहे थे। ये 50 ईयर्स होने वाले थे कॉन्स्टिट्यूशन को, रिजर्वेशन के बेनिफिट्स जो है वो खत्म हो रहे थे, इसलिए उसको फर्दर बढ़ाना नेसेसरी था। तो इसी तरह से यहाँ पे एंग्लो इंडियंस के लिए, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स के लिए जो रिजर्वेशन है वो 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया, यानी उसको 2010 तक कर दिया गया, फिर उसको 2020 तक कर दिया गया, अब उसको 2030 तक कर दिया गया है। तो इस तरह से अमेंडमेंट्स आपको जरूर दिखते रहेंगे। 79 अमेंडमेंट इसी पर्सपेक्टिव के लाया गया था जिससे हम रिजर्वेशन को फर्दर 10 साल के लिए बढ़ा सकें। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है 80th अमेंडमेंट 2000, ये फाइनेंस कमीशन से ताल्लुक रखता है। जैसे कि आपको पता है आर्टिकल 280 में फाइनेंस कमीशन का गठन किया जाता है। फाइनेंस कमीशन का गठन जो है वो किस पर्पस के लिए किया जाता है? वो किया जाता है फाइनेंसेस के डिस्ट्रीब्यूशन में। सेंटर और स्टेट के बीच में फंड्स का कैसे या फाइनेंसेस का, रेवेन्यू का कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ये फाइनेंस कमीशन 5 साल का एक रोड मैप बना के दे देती है। 15 फाइनेंस कमीशन का रोड मैप आपको पता होगा 2021 से 2026 तक के लिए लागू है। तो यहाँ पे यही था कि जब फाइनेंस कमीशन आई, टेंथ फाइनेंस कमीशन, उसने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी। रिपोर्ट में कुछ टैक्सेस के ऑल्टरेशन की बात की गई। सबसे पहला एक ऑल्टरनेटिव स्कीम को इनविसेज करने की बात की गई। यहाँ पे ये कहा गया कि 26% जो है यूनियन टैक्सेस और ड्यूटीज से आपको स्टेट्स को देना पड़ेगा, ठीक है। यानी जो भी टैक्सेस यूनियन कलेक्ट करती है उसमें से लगभग 26% टैक्सेस जो है वो स्टेट्स को देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, स्टेट्स अपने डेवलपमेंटल मैटर्स को, सैलरीज को जो है वो पे ऑफ कर पाएगी। इसके साथ साथ तीस परसेंट, तीन परसेंट जो शेयर है ग्रॉस प्रोसीड्स का वो आपको देना होगा अगेन स्टेट्स को, मतलब जो भी टैक्सेस और ड्यूटीज आती हैं वो भी स्टेट्स को ट्रांसफर करना होगा, ठीक है। तो मतलब ये सारी फैक्टर्स ना चेंज होते रहते हैं। अब ये 26% नहीं है, याद रखना। अब ये कितने परसेंट हो गया ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। 15 फाइनेंस कमीशन इसे कितने परसेंट पे ले आई है, यानी लगभग मैं आपको बोलूँ कि डबल से थोड़ा सा कम है, काफ़ी कम है वैसे तो, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया जा चुका है 26% से। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि अब कितना परसेंट है। अच्छा, कमीशन ने प्रपोज किया टोबैको, कॉटन, शुगर जो है उसको आप एग्जेम्प्ट रखें सेल्स टैक्स से, और यहाँ पे इसको आप एग्जेम्प्ट रखने के बाद इसको आप बेसिक एक्साइज ड्यूटी में ले आइए, यानी टोबैको, कॉटन, शुगर पे जो ड्यूटीज़ हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जानी चाहिए। तो इस तरह से जो पैसा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगा और वहाँ से 26% जो भी शेयरेबल पूल का पैसा होगा, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट अर्न करती है, उस पूल में से पैसा स्टेट्स को लगभग 26% पैसा स्टेट्स को ट्रांसफर किया जाएगा। यानी मैं आपको और सरल शब्दों में बताऊं कि अगर टोटल रेवेन्यू कलेक्शन केंद्र सरकार का 100 रुपये है तो इसका 26 रुपये जो है वो आप स्टेट्स को बांटते हैं, यानी हर स्टेट को 26 रुपये नहीं, मतलब टोटल 26 रुपये जो है वो अलग अलग स्टेट्स में बांटा जाएगा। अच्छा, बाकी फाइनेंस कमीशन के चैप्टर में कभी ये समझेंगे कि ये बांटा किस आधार पे जाता है, कौन से 4 से 5 फैक्टर्स होते हैं जिस पे कौन से स्टेट को कितना पैसा मिलेगा, क्या पॉपुलेशन का रोल है उसमें, ठीक है, डेवलपमेंट फैक्टर्स का क्या रोल है, फिस्कल डिसिप्लिन का क्या रोल है, ये सारी चीज़ें कभी ज़रूर एक वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी आप यही समझिए कि टोटल जो भी इस रेवेन्यू केंद्र अर्न, अर्न कर रही है उसका 26% स्टेट्स में डिस्ट्रीब्यूट करने की बात की गई थी, ठीक है। तो यही है फाइनेंस कमीशन का काम। तो मैं कई बार यूज़ कर चुका हूँ कौन सी फाइनेंस कमीशन का अभी चल रहा है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताइए कि कौन सी फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन अभी 2026 तक लागू है। तो मिलते हैं अगले अमेंडमेंट में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.